दारिद्रे दहन स्तोत्र समस्त चराचर विश्व के स्वामी रूप विश्वेश्वर नरक रूपी संसार सागर से उधार करने वाले कानों से शर्वन करने में अमरित के समान नाम वाले अपने भाल पर चंद्रमा को आभूशन रूप में धारन करने वाले कपूर की कान्ती के समान धवल वर्न वाले जटा धारी और दरिदर्ता रूपी दुख के विनाशक भगवान शीव को मेरा नमस्कार है मातागोरी के अतन्त प्रिये रजनीश्वर की कला को धारन करने वाले काल के भी अंतक रूप नागराज को कंकन रूप में धारन करने वाले अपने मस्तक पर गंगा को धारन करने वाले गजराज का विमर्दन करने वाले और दरिदर्टा रूपी दुख के विनाशक भगवान शिव को मेरा नमस्कार है भक्ति प्रिये संसार रूपी रोग एवं भै के विनाशक संघार के समय उग्र रूप धारी दुर्गम भवसागर से पार कराने वाले जोती सवरूप अपने गुन और नाम के अनुसार सुन्द निर्ट्य करने वाले तथा दरिदर्टा रूपी दुख के विनाशक भगवान शिव को मेरा नमस्कार है व्याग्र चर्मधारी चिता भसम को लगाने वाले भाल में तीसरा नित्र धारन करने वाले मनियों के कुंडल से सुशोभित अपने चर्णों में नुपुर धारन करने वाले जटा धारी और दरिदर्टा रूपी दुख के विनाशक भगवान शि नागराज रूपी अभुशनों से सुसजित, सुवर्ण के समान वस्तरवाले अत्वा सुवर्ण के समान किरनवाले तीनों लोकों में पूजित, आनन्द भूमी को वर प्रदान करने वाले, सृष्टी के संघार के लिए तमों गुना विष्ट होने वाले तथा दरिदर्ता दुख के विनाशक भगवान शिव को मेरा नमस्कार है सुर्या को अतन्त प्रिये अथवा सुर्या के प्रेमी भव सागर से उधार करने वाले काल के लिए भी महा काल सवरूप कमलासन से सुपूजित तीन नित्रों को धारन करने वाले शुब लक्षनों से युक्त तथा दरिदर्ता रूपी दुख के विनाशक भगवान शिव को मेरा नमस्कार है मरियादा पुरुशोतम भगवान राम को अतन्त प्रिये अथवा राम से प्रेम करने वाले रगुनाथ जी को वर देने वाले सर्पों के अतिप्रिये भव सागर रूपी नरक से तारने वाले पुन्यवानों में अतन्त पुन्यवाले समस्त देवताओं से सुपूजित तथा दरिदर्ता रूपी दुख के विनाशक भगवान शिव को मेरा नमस्कार है मुक्त जनों के स्वामी रूप, चारो पुशार्थों के फल देने वाले, प्रमतादी गणों के स्वामी, स्तूती प्रिये, नंदी वहन, गज चर्म को वस्त रूप में धारन करने वाले, महिश्वर तथा दरिदर्ता रूपी दुख के विनाशक भगवान शिव को मेरा न तोत्र समस्त रोगों को दूर करने वाला, शिग्र ही समस्त संपतियों को प्रदान करने वाला, और पुत्र पुत्रादी वंश प्रम्परा को बढ़ाने वाला है, इस तोत्र का जो मनुश्य नित्य तीनों कालों में पाठ करता है, उसे निश्चे ही स्वर्ग लोक की प्रा कुत्र संपूर्ण हुआ